हेलो बच्चों, आज हम लोग welcome life का क्लास टेंथ का लेसन नंबर फोर जिसका नाम है Empathy, उसको डिस्कस करने जा रहे हैं। Empathy का मतलब होता है सहानुभूति, ठीक है। तो ये chapter स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टॉपिक जो आपको दिया गया है वो है Gender Sensitivity का। तो Gender Sensitivity होती क्या है? इसका मतलब होता है लिंग संवेदनशीलता। तो इस टॉपिक में जो है हमें लिंग संवेदनशीलता के बारे में जो है बताया गया है, ठीक है बच्चों। हमें संवेदनशीलता का जो है वो गुण होना चाहिए। लड़के लड़की से एक जैसा व्यवहार हो, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि लड़कों के साथ जो है वो अलग ट्रीटमेंट दिया जाए और लड़कियों के साथ अलग ट्रीटमेंट दिया जाए। तो लैंगिक संवेदनशीलता का मतलब क्या है? तो लैंगिक संवेदनशीलता यानी कि हर लिंग, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, ठीक है, का व्यक्ति दूसरे लिंग, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, ठीक है, उसके प्रति सम्मान का भाव रखे। यानी पुरुष जो है वो महिलाओं के प्रति सम्मान का भाव रखे और जो महिलाएं हैं वो पुरुषों के प्रति सम्मान का भाव रखे। लिंग भेद को जो है वो साइड कर कर एक दूसरे के प्रति सम्मान का भाव होना ही जो है वो लैंगिक संवेदनशीलता है, ठीक है बच्चों। तो आइए अब इसके क्वेश्चन आंसर जो है वो भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि what task your mother also does, कि तुम्हारी मम्मा जो है वो क्या-क्या काम जो है वो करती हैं। तो my mother does many activities like washing clothes, cooking, doing dishes, drops drop and pick us from school, teaches in the school, ठीक है। तो मेरी मम्मा जो है वो बहुत सारे काम करती हैं, जैसे कपड़े धोना, खाना बनाना, बर्तन धोना, मुझे स्कूल से लेकर आना, स्कूल छोड़ के जाना, स्कूल में पढ़ाना आदि, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि what are the task both of your parents do, तुम्हारे दोनों ही पेरेंट्स यानी कि मम्मी और पापा दोनों क्या काम करते हैं। My both parents earn to run the house, मेरे पापा मम्मी जो है वो कमाते हैं ताकि घर चला सके, वो सब्जियां लेकर आते हैं, घर सफाई करते हैं, ठीक है, और मुझे मेरी पढ़ाई में मदद करते हैं। इसके अलावा आपकी का जो भी पेरेंट्स करते होंगे वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। ओके, आइए थर्ड क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन बोला गया है कि what homework activities will you share with your mother, आप अपनी मम्मा के साथ घर के किन किन कामों में मदद करोगे। तो आप जिन जिन कामों में मदद करोगे वो आप लिख सकते हो। यहाँ पे आपको जो है वो एक आंसर दिया गया है, वो है I will help in cleaning the house, doing dishes, dusting, serving food and all other small household chores. तो कि मैं जो है वो घर मतलब कि घर सफाई करने में, बर्तन धोने में, डस्टिंग वगैरह करने में, खाना सर्व करने में और दूसरे जो छोटे बड़े काम हैं घर के उसको करने में मैं अपनी मम्मा की मदद करूँगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है कि how many homework activities will you share with your spouse, आप अपने पति या पत्नी के साथ जो है वो घर के कितने कामों में जो है वो हाथ बटाएंगे, ठीक है। तो I will go to the market and bring vegetable and grocery product, मैं मार्केट जाऊंगा, ठीक है, मैं वेजिटेबल्स वहाँ से लेके आऊँगा, ग्रॉसरी प्रोडक्ट्स जो घर के राशन है वो लेके आऊँगा, बैंक में पैसा जमा करवा दूंगा, ठीक है, दवाइयाँ लेकर आऊँगा, व्हीकल्स वगैरह साफ कर दूंगा, एक्सेट्रा, ठीक है बच्चों।
तो आई होप आपको जो है वो ये टॉपिक जो है वो क्लियर हो गया हो। तो चलिए अब इसका हम B part expressing needs and desires उसको भी डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है ज़रूरतों और इच्छाओं को व्यक्त करना, ठीक है। अपनी जो ज़रूरतें हैं और इच्छा वो दूसरों के सामने जो है वो एक्सप्रेस करना, ठीक है। तो इस टॉपिक में जो है वो ज़रूरतों और इच्छाओं के बारे में बताया गया है कि हमारी इच्छाएं जो हैं वो इतनी भी नहीं होनी चाहिए कि हमारे साधन उसके लिए कम पड़ जाएं, ठीक है। और जो है अपनी इच्छा को जो है वो समाज के दायरे में रखना चाहिए, जिस तरह जो है वो कपड़ा, भोजन, ठीक है, और जो है आपका जो है वो घर आपकी ज़रूरत है, उसी प्रकार एक अच्छा लाइफस्टाइल जो है वो भी जो है वो हमारी जो है वो ज़रूरत है, ठीक है। तो ओवरऑल जो इस टॉपिक में बोला गया है वो ये बोला गया है कि हम अपनी ज़रूरतों को कम साधन खर्च करके भी पूरा कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। हमारी इच्छा जो है वो कम होनी चाहिए पर उसका मॉरल लेवल जो है वो बहुत ही ज़्यादा हाई होना चाहिए, ठीक है। अब मॉरल लेवल से क्या मतलब है? तो मॉरल लेवल से मतलब होता है कि सोसाइटी के फ़ायदे के लिए हो, ठीक है, यानी कि इको फ्रेंडली हो, पॉजिटिव हो, ठीक है। इको फ्रेंडली कैसे? इन्वायरमेंट को नुकसान ना पहुंचाए, पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है, कि सोसाइटी के फ़ायदे के लिए जो है वो बात हो। तो आइए एक्टिविटी जो है वो स्टार्ट करते हैं। After one year which type of facilities and how many do you want to have. एक साल के बाद आप कौन कौन सी फैसिलिटीज़ चाहते हैं और कितनी चाहते हैं, ठीक है। तो ये आंसर जो है वो आपका वेरी कर सकता है, डिफरेंट हो सकता है, ठीक है, आपके और मेरी थॉट्स के अकॉर्डिंग। तो बस एक आंसर ले लेते हैं हम लोग। तो उसके अकॉर्डिंग है कि after one year I want to have a scooter. एक साल के बाद मैं एक स्कूटर लेना चाहूँगी because we don't have any vehicle at home, क्योंकि हमारे घर में जो है वो कोई भी व्हीकल जो है वो नहीं है, ठीक है। And my mother has to go her school on her foot, और मेरी मम्मा को जो है वो पैदल ही उनके स्कूल जो है वो जाना पड़ता है। It will also help us to bring groceries from market, वो हमें जो है वो राशन वगैरह लाने में भी जो है वो स्कूटर हमारी मदद करेगा, ठीक है। हम स्कूटर पे मतलब सामान जो है वो लेके आ सकते हैं। It will save our time which can be utilised for our development, ये हमारा टाइम भी बचाएगा जिसकी वजह से जो है वो जो सेव, सेव्ड टाइम है वो हम अपने डेवलपमेंट में लगा सकते हैं, ठीक है। I also wants to have a smartphone so that my online, online classes run smoothly. मैं एक स्मार्टफोन भी लेना चाहूँगा जिसकी वजह से मेरी जो ऑनलाइन क्लासेस है वो भी स्मूथली चलती रहे। बच्चों देखो इसमें ना हमने स्कूटर जो है वो क्यों लिया है, क्योंकि इसमें जो है ना टॉपिक में वो ये बोला गया है कि हमारी इच्छाएं जो है ना वो मतलब कि जो हम अपनी जो नीड्स को पूरा कर रहे हैं वो कम रिसोर्सेज में ज़्यादा हम उसका प्रॉफिट उठा सकें, ठीक है। उस करके जो है हमने ये एग्जाम्पल लिया है।
तो आइए अब देख लेते हैं दूसरी activity. Look at the picture, here are total ten things. तो देखो पिक्चर में आपको कोई टीवी दिखाई दे रहा है, फ़ोन दिखाई दे रहा है, ठीक है, लैंडलाइन वाला मोबाइल दिखाई दे रहा है, कैलेंडर, घड़ी, ठीक है, अलार्म, कैमरा। तो ये सारी चीज़ें टोटल टेन चीज़ें दिखाई गई है। Out of these which thing is enough to fulfil our many needs and do the work of other nine facility. तो इसमें से कौन सी एक चीज़ ऐसी है जो दूसरे नौ, मतलब कि जो बाकी के नौ काम हैं वो कर सकती है, ठीक है। तो मोबाइल जो है वो एक ऐसा डिवाइस है जो कि बाकी जो नौ पिक्चर्स बनाई हुई है उन सब के काम वो कर सकता है। जैसे कि like through mobile we can watch TV channels, हम टीवी चैनल्स देख सकते हैं, है ना, हम खुद को कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, तो लैंडलाइन की ज़रूरत ही नहीं है। फोटोज़ ले सकते हैं तो कैमरे की ज़रूरत नहीं। सी डेट एंड टाइम, तो कैलेंडर की ज़रूरत नहीं, आप फ़ोन पे ही जो है वो डेट और टाइम देख सकते हो, अलार्म सेट कर सकते हो तो अलार्म क्लॉक की ज़रूरत नहीं है, ठीक है बच्चों। तो ये हो गया है आपका ये वाला टॉपिक फिनिश। तो आइए अब अगला जो है टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हेलो स्टूडेंट्स, अब हम इसका C part how to tackle sensitive issues जो है उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो इसका जो टॉपिक है उसको क्या इसमें बताया गया है, इसमें जो है बताया गया है कि हमारे जो संवेदनशील मुद्दे होते हैं, sensitive issues होते हैं, उसको किस तरीके से उससे निपटा जाए, ठीक है, कैसे उसको जो है वो टैकल किया जाना चाहिए। तो ओवरऑल जो है वो इस टॉपिक में यही बताया गया है कि संवेदनशील मुद्दे जो होते हैं, ठीक है, वो हमारे परिवार, समाज, इन सब के कुछ महत्वपूर्ण मुद्दे हो सकते हैं, ठीक है, जिन्हें जो है वो बहुत ही ध्यान से सुलझाया जाना चाहिए। इस तरह के संवेदनशील मुद्दे जो होते हैं उनको सुलझाना जो होता है वो सबके बस की बात नहीं होती, इन्हें बहुत ही बुद्धिमत्ता से सुलझाया जाना चाहिए, ठीक है बच्चों। इस तरह के मुद्दों को जोर देकर नहीं सुलझाया जाना चाहिए। हमें संवेदनशील मुद्दों को सबके सामने जो है वो नहीं बताना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि हम जो बताना चाह रहे हैं वो सामने वाला ना समझे, हमारी जो है वो सिचुएशन को ना समझे, ठीक है, हमारा मजाक उड़ाए या इस बात को अलग तरीके से जो है वो भी ले सकता है, ठीक है। तो सबके सामने जो है इस तरीके की बातों को जो है वो नहीं डिस्कस करना चाहिए। इस तरह के जो मुद्दे होते हैं उन्हें इंटेलिजेंट लोगों के साथ ही जो है वो शेयर करना चाहिए, क्योंकि वो हमारी परिस्थितियों को भांप सकते हैं, हमारे सर्कमस्टांसेस को जो है वो जान सकते हैं कि इसने ये डिसीजन लिया होगा तो क्यों लिया होगा, ठीक है। तो संवेदनशील मुद्दे किस तरीके के हो सकते हैं, जैसे कि घर की फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो गई, या जो आप कह सकते हो छेड़खानी है, ठीक है, घरेलू हिंसा है, तो ये सारे जो है वो मैटर इसके अंदर आ जाएंगे। तो अगर मैं टोटल बताऊं कि इसका जो है वो क्या बताना चाह रहे थे ये कि संवेदनशील मुद्दों को जो है वो जल्दी से सुलझाने की कोशिश जो है वो नहीं करनी चाहिए, बल्कि एक्स्ट्रा टाइम लेकर जो है वो सही सॉल्यूशन ढूंढना चाहिए, ठीक है। सबकी सुननी चाहिए कि लोग क्या कह रहे हैं, ठीक है, और उसके बाद उस पर डीप जो है वो स्टडी करके फिर हमें जो है वो कोई सॉल्यूशन जो है वो उसका ढूंढना चाहिए। तो आइए इसके क्वेश्चन आंसर जो है उसको डिस्कस कर लेते हैं।
सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो आपसे बोला गया है कि what do you mean by sensitive issues. आप sensitive issues से क्या समझते हैं? तो sensitive issues are those issues which must be handled carefully. तो सेंसिटिव इशू जो है वो वो इश्यूज होते हैं जिनको कि बहुत ही ध्यान से जो है वो हैंडल करने की ज़रूरत है, ठीक है, because of its delicate nature, क्योंकि ये बहुत ही नाजुक होते हैं। The sensitive issues belong to our home, family, religion related topic. तो ये जो sensitive issues होते हैं ये हमारे घर के मुद्दे हो सकते हैं, फैमिली के, धर्म से रिलेटेड मुद्दे हो सकते हैं। We can not share such issues with other. इस तरीके के जो मैटर है हम दूसरों के साथ जो है वो डिस्कस नहीं कर सकते। We should discuss such issues only with intelligent people. हमें इस तरीके के जो, जो हमारा इशू है उसे सिर्फ इंटेलिजेंट लोगों के साथ ही जो है वो शेयर करना चाहिए। आइए अब सेकंड क्वेश्चन कर लेते हैं। Which point did the school counsellor suggest to solve the sensitive issues? कौन कौन सा जो पॉइंट है वो स्कूल काउंसलर, पीछे ना आपको एक स्टोरी टाइप की बताई हुई है, ठीक है, तो उसमें जो है जो स्कूल काउंसलर है वो कौन कौन से तरीके बताता है sensitive इशू को सॉल्व करने के। तो the school counsellor suggested that we should know the basic reason of the problem, कि हमें जो है वो बेसिक रीजन पता होना चाहिए किसी प्रॉब्लम का, ठीक है। And we should listen each and every person carefully, हमें सब लोगों को बहुत ही ध्यान से सुनना चाहिए, ठीक है, and respectfully with deep insight and with common sense, उनको बहुत अच्छे तरीके से समझकर और कॉमन सेंस जो है उसको भी यूज करना चाहिए। We should take a solid decision keeping in mind the situation all around. हम कोई भी जब निर्णय लेते हैं तो हमें उसका जो है वो सिचुएशंस को ध्यान में रखकर ही जो है वो डिसीजन लेना चाहिए। We should not discuss these type of issues openly. इस तरीके का जो निर्णय है उसे जो है या इस तरीके का जो इशू है वो हमें जो है ओपनली नहीं लेना चाहिए। This type of issue can not be solve रफली, और इसे जो है वो जल्दी में भी कह सकते हो, ठीक है, या रफली जो है वो हमें सॉल्व जो है वो नहीं करना चाहिए, ठीक है। अब एक्टिविटी दी गई है आपको, इस एक्टिविटी में जो है वो क्या बताया गया है कि which message, sorry, which message does symbolically suggest the concept of fist by school counsellor. ये जो मुट्ठी बनी हुई है, ठीक है, ये जो है वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है? तो इसको ना आप दो तरीके से आंसर कर सकते हो। The this fist represent that sensitive issue should not be disclosed openly. तो मुट्ठी बंद है, इससे कोई चीज़ जो है वो बाहर नहीं जा पाएगी, है ना। तो आप कह सकते हो कि ये sensitive issues जो हैं वो ओपनली जो है वो डिस्कस नहीं करने चाहिए, वो बंद होना चाहिए, ठीक है, क्लोज होना चाहिए। दूसरा आप इसका और मीनिंग निकाल सकते हो, वो ये है कि आप देखो मुट्ठी क्या होती है, ताकत को शो करता है, है ना। तो this fist is a symbol of unity, ये एकता का प्रतीक है। And it shows us that we can solve any problem unitedly, और ये जो है वो शो करता है कि हम किसी भी प्रॉब्लम को जो है वो इकट्ठे होकर जो है वो सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है।
दूसरा जो बोला गया है कि जो आपका हाथ खुला हुआ है, ठीक है, उसके फाइव फिंगर्स हैं, तो आपको जो है वो फाइव sensitive issues बताने हैं उससे। तो देखो फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो सकता है, ईव टीजिंग यानी छेड़खानी हो सकती है, रिलीजियस टॉपिक हो सकता है, कोई सेक्सुअली असॉल्टेड हो सकता है और द लास्ट वायोलेंस हो सकता है, ठीक है। आइए अब हम इसका डी पार्ट Accepting all जो है उसको डिस्कस कर लेते हैं, मतलब हमें सबको स्वीकार करना चाहिए। तो इस टॉपिक में यह बताया गया है कि हर इंसान की जो होती है वो अपनी पहचान होती है और अपनी पर्सनैलिटी होती है, ठीक है बच्चों। तो हमें सबको सम्मान की दृष्टि से देखना चाहिए। जब हम जो है वो सबको जो है अलग होते हुए भी हम उनको एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है, उनको स्वीकार कर लेते हैं, तो हम उनसे बहुत कुछ सीख सकते हैं, ठीक है। अगर हम हमेशा खुद को ही सही मानेंगे और दूसरों को गलत मानेंगे तो क्या होगा, तो हम अकेले पड़ जाएंगे, ठीक है। हमारी समस्या जो है ना आज के टाइम में, या आप कह सकते हो हमारा मेन प्रॉब्लम ये है कि हम चाहते हैं कि सामने वाला जो भी काम करे वो हमारी सोच के अनुसार करे, ठीक है, वो खुद को जो है वो हमारी सोच के अनुसार जो है वो बदल ले, जो कि ठीक नहीं है, ठीक है। अगर हम सबको जो है वो जैसे हैं वैसे ही एक्सेप्ट कर लेंगे तो हमारी ज़्यादातर प्रॉब्लम जो है वो वहीं पर सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो आइए अब इसके जो है वो एक्टिविटी डिस्कस कर लें। तो एक घर है जिसमें मधु, मोहन और माला जो है वो तीन जो है वो भाई बहन है, ठीक है, सिबलिंग्स है। Mother scolded the three of him for not keeping their room not clean, ठीक है, कि उनकी मदर जो है वो उसे डांटती है कि तुम लोग अपना रूम जो है वो साफ नहीं रखते हो, अ, तो उनका रिएक्शन जो है वो क्या होगा। तो इसका रिएक्शन ना दोनों तरीके से दिया जा सकता है, नेगेटिव वे में भी और पॉजिटिव वे में भी, ठीक है। तो अगर मैं पॉजिटिव की बात करती हूँ तो तीनों ही बोल सकते हैं कि हाँ मम्मा, मैं, हम अपना रूम जो है वो साफ कर लेंगे। बट नेगेटिव वे में बोलूँ तो जैसे मोहन कह सकता है कि नहीं नहीं ये मेरे, व-, जैसे कि वो मना कर सकता है कि मैं ये नहीं करूँगा क्योंकि ये तो एक लड़की का काम है, ठीक है। उसी तरह माला जो है वो क्या कह सकती है नेगेटिव वे में, वो कह सकती है कि नहीं मैं ये नहीं करूँगी, वो करेगा, ठीक है। और मधु जो है, अब जैसे आपने देखा होगा कुछ बच्चे रोना शुरू कर देते हैं, ठीक है, इसको पॉजिटिव तो नहीं मानोगे, तो ये भी जो है वो नेगेटिव वे है कि किसी चीज़ को मना करना कि हम जो है इस काम को नहीं करेंगे। तो I hope आपको ये chapter जो है वो क्लियर हो गया होगा। इन केस कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। Thank you very much.